हेलो एवरीवन, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि अगर आप FD करवाना चाहते हैं तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसे कौन से Banks हैं जो आपको आज के टाइम 9% से ज़्यादा FD पर इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। अगर हम बात करें म्यूचुअल फंड की तो बहुत सारे म्यूचुअल फंड ही ऐसे हैं जो आपको 9% से लेकर 10% की इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। देखिए, अगर आपको FD पर 9% से ज़्यादा की इंटरेस्ट रेट मिल रही है और वहीं म्यूचुअल फंड की तरह आपका पैसे का कोई रिस्क नहीं है तो इससे बढ़िया बात नहीं हो सकती। और आज की वीडियो में सिर्फ हम इतना नहीं जानने वाले कि कौन से बैंक की इंटरेस्ट रेट क्या है, इसके साथ-साथ हम ये भी जानेंगे कि कैसे हम घर बैठे-बैठे 3 से लेकर 5 मिनट के अंदर अंदर उन FD में इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। आपको कहीं पे किसी भी बैंक में जाने की जरूरत नहीं है, बेशक आपका उस बैंक में खाता हो या ना हो, आपकी घर बैठे-बैठे FD हो जाएगी और सारी प्रोसेस आज हम ये करके देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं कि भारत में जितने भी Banks हैं उनकी फिलहाल इंटरेस्ट रेट क्या है और कौन सा बैंक आपको सबसे ज्यादा FD पर इंटरेस्ट रेट दे रहा है। अभी आपके सामने जो ये बैंक की लिस्ट है, ये इंडिया में जितने भी बैंक है सबकी लिस्ट है और सभी बैंक की हम इंटरेस्ट रेट जानने वाले हैं कि कौन सा बैंक हमें सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट दे रहा है। लेकिन उसको जानने से पहले एक छोटा सा कंफ्यूजन जो हम सबके दिमाग में है वो ये कि जब भी हम कोई भी पैसे जमा करवाना चाहते हैं तो हमारे दिमाग में ये होता है कि हम उसको सिर्फ गवर्नमेंट Banks में ही इन्वेस्ट करें, क्योंकि गवर्नमेंट बैंक हमें लगता है कि सबसे सेफ होते हैं। देखिए, हमारा इस तरीके से सोचना बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि उसको समझने से पहले हमें यह समझना चाहिए कि आरबीआई ने एक संस्था बना रखी है जिसका नाम है डीआईसीजीसी, यानी इसका फुल फॉर्म होता है deposit insurance credit guarantee corporation. अगर आसान भाषा में हम समझें, आरबीआई कहता है कि अगर हम किसी भी बैंक में पैसे जमा करते हैं, चाहे हम वो सेविंग अकाउंट में जमा करें, कोई FD करवाएं, आरडी करवाएं, किसी भी फॉर्म में हम किसी भी बैंक में जमा करें, चाहे प्राइवेट बैंक में जमा करें, चाहे गवर्नमेंट बैंक में हम जमा करें या किसी स्मॉल फाइनेंस बैंक में हम जमा करें, तो उसकी गारंटी आरबीआई की होती है। अगर वो बैंक डूब जाता है तो आरबीआई आपको 5 लाख रुपए तक वापस करेगा। तो इसका मतलब ये हुआ, अगर आप 5 लाख रुपए तक इन्वेस्ट करना चाहते हैं FD में, तो आप किसी भी बैंक में कर दीजिए, आपका रिस्क सब में सेम है, सब आपके लिए सेफ है, क्योंकि अगर वो डूब भी जाता है तो आरबीआई आपको वो आपके 5 लाख रुपए देगा। अब बात आती है कि अगर हम 5 लाख से ज़्यादा की FD करवाना चाहते हैं तो उस केस में क्या होगा। देखिए, आरबीआई की एक क्लियर गाइडलाइन है कि आरबीआई कहता है, मान लीजिए आपने किसी एक बैंक में, मान लीजिए एसबीआई में आपने 5 लाख रुपए जमा कर दिए और 5 लाख ही आपने यूको बैंक में जमा कर रखे हैं, किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, और 5 लाख आपने यूनियन बैंक में जमा कर रखे हैं। तो अगर मान लीजिए, वैसे तो होने वाला नहीं है, ये तीनों बैंक डूब जाते हैं तो आरबीआई आपको ये 5 लाख भी देगा, ये 5 लाख भी, ये 5 लाख भी। तो जो 5 लाख की लिमिट है वो एक बैंक की है, यानी अगर आपने कई बैंकों में पैसे जमा कर रखे हैं, 5-5 लाख से कम है, तो आपके सारे पैसे बिल्कुल सुरक्षित हैं।
इसका मतलब ये हुआ, अगर जब भी आप FD करवाना चाहते हैं तो सिर्फ ये मत सोचिए कि आपको सिर्फ गवर्नमेंट बैंक में FD करवानी है, क्योंकि जो आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट फिलहाल दे रहे हैं वो है स्मॉल फाइनेंस बैंक। आप सोचोगे कि स्मॉल फाइनेंस बैंक आखिर होते क्या हैं। देखिए, जो ये स्मॉल फाइनेंस Banks होते हैं ये प्रॉपर बैंक की तरह ही काम करते हैं, लेकिन आरबीआई ने इन पे कुछ रेस्ट्रिक्शन लगा रखी है कि आप इतने रुपए तक का लोन दे सकते हैं, आप इनको लोन दे सकते हैं, आप इतनी FD करवा सकते हैं। तो इस तरह की स्मॉल फाइनेंस बैंक में थोड़ी रेस्ट्रिक्शन होती है। उसके अलावा ये पूरा काम एक प्रॉपर बैंक की तरह ही करते हैं, तो आप इनको ज़्यादा बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंक में ज़्यादा अंतर मत समझिएगा कि स्मॉल फाइनेंस बैंक कुछ अलग ही चीज़ है। तो, तो अगर हम बात करें इंटरेस्ट रेट की कि कौन सा बैंक की इंटरेस्ट रेट कितनी है अगर हम FD में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो जैसा कि आप देख रहे हो और मैंने पहले ही आपको बताया है कि जितने भी स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं उनकी इंटरेस्ट रेट आपको ज़्यादा मिलेगी। और ये लिस्ट भी है, आप बिल्कुल क्लियरली देख सकते हो, जो भी हमारे स्मॉल फाइनेंस बैंक है सबकी इंटरेस्ट रेट सबसे ज़्यादा है। Unity small finance bank, Jana small finance bank, Ujjivan small finance bank, तो जितने भी स्मॉल फाइनेंस हैं सबसे ऊपर आपको ये दिखाई दे रहे हैं। कहीं बीच में आपको एक डीसीबी बैंक दिखाई देगा जो एक प्राइवेट बैंक है। उसके अलावा जितने भी स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे सबसे ज़्यादा। अगर आपको FD पे इंटरेस्ट रेट चाहिए तो सबसे ज़्यादा आपको ये देंगे। जैसे शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो आपको 7.8% की इंटरेस्ट रेट दे रहा है, और सबसे ज़्यादा जो हमें इंटरेस्ट रेट दे रहा है वो जना स्मॉल फाइनेंस बैंक है जो एक साल की FD पर आपको 8.1% की जो आपको ब्याज दर दे रहा है FD पर। वहीं अगर आप एक दिन ज़्यादा की FD करवाते हो, यानी एक साल में 365 दिन होते, 365 की FD करवाओगे तो आपको मिलेगी 8.1%। अगर आप 366 दिनों की FD करवाते हो तो उस केस में आपको यही बैंक दे रहा है 8.35, यानी 0.25% ज़्यादा आपको FD पर रिटर्न मिलेंगी। तो आप जब भी FD करवाओ किसी भी बैंक में अगर आप जाते हो तो वहाँ पूछिएगा कि ऐसा कोई ऐसा प्लान तो नहीं उनका कि एक दिन एक्स्ट्रा करवाने पर ज़्यादा उनको इंटरेस्ट रेट मिल रही हो। तो लेकिन कुल अगर मैं आपको बताऊं कि स्मॉल फाइनेंस बैंक जितने भी हैं उसमें आपको ज़्यादा FD पर इंटरेस्ट रेट यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर हम बात करें प्राइवेट बैंक की तो यहाँ पे इंडसइंड बैंक हमारा आ जाता है, फिर यस बैंक आ जाता है, इंडसइंड की 7.5% है, यस बैंक हमें 7.5% की इंटरेस्ट रेट दे रहा है। अगर हम बात करें, अगर जितना हम नीचे जाते जाएंगे, हम बात करें गवर्नमेंट, अब तक आपने देखा कि कोई भी गवर्नमेंट बैंक यहाँ पे नहीं आया है। हमारे स्मॉल फाइनेंस बैंक सबसे ऊपर थे, फिर प्राइवेट बैंक, गवर्नमेंट बैंक बहुत ही कम आपको फिलहाल FD पर इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। अगर हम बात करें सरकारी Banks की तो यहाँ पे यूनियन बैंक ऑफ इंडिया आपको यहाँ पे 6.75 की इंटरेस्ट रेट दे रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पे केनरा बैंक, केनरा बैंक आपको सिक्स एक साल की FD पर 6.85 की इंटरेस्ट रेट दे रहा है। तो आप जितना जितना नीचे जाते जाओगे तो जितने भी सरकारी बैंक हैं वो हमें कम इंटरेस्ट रेट देते दिखाई देंगे। अगर हम बात करें यहाँ पे पंजाब नेशनल बैंक की एक साल की FD पर 6.75, तो जितने हम नीचे जाएंगे इंडियन बैंक आपको थ्री जीरो दे रहा है। तो ऐसे ऐसे गवर्नमेंट बैंक आप क्लियरली देख रही हो कि बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बताया, जब आरबीआई बोल रहा है कि आपके पैसे सिक्योर है पाँच लाख रुपए तक, तो किसी भी बैंक में हम इन्वेस्ट करें हमारे पैसे तो सेफ हैं, तो क्यों ना हम ऐसे बैंक में हमारी FD खुलवाएं जहां पे हमें ज़्यादा फायदा हो रहा है, यानी कि स्मॉल फाइनेंस Banks में हमें फिलहाल FD पर ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिल रही है, नौ परसेंट के आसपास तक हमें इंटरेस्ट रेट वहाँ देखने को मिल रही है, तो वहाँ हम करवा सकते हैं। और जितनी भी इंटरेस्ट रेट आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, वुमेन्स को और सीनियर सिटीजन्स को ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पे जना स्मॉल फाइनेंस बैंक है, तो अगर हम बात करें तो सीनियर सिटीजन की 9.1% के आसपास आपको यहाँ पे इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगी। तो हाँ, अगर हम FD करवाना चाहते हैं तो कुल मिला के बात यह है कि हमें स्मॉल फाइनेंस बैंक में ये FD करवानी चाहिए। लेकिन अब हमारे दिमाग में ये कंफ्यूजन आ रही होगी कि हमारा तो इन स्मॉल फाइनेंस बैंक इतने सारे बैंक के कहीं पे भी अकाउंट नहीं है, तो हम कैसे FD करवाएं, किस हमारे यहाँ पे आसपास में कोई स्मॉल फाइनेंस बैंक भी नहीं है, वहाँ कैसे हम FD करवाएं। इन सारी प्रॉब्लम्स अगर हम FD करवाना चाहते हैं किसी भी स्मॉल फाइनेंस बैंक में, तो इन सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है हमारा स्टेबल मनी। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैंने पर्सनली इस ऐप के थ्रू FD में इन्वेस्ट कर रखा है। और आपको लग रहा होगा कि कहीं ये ऐप बाद में भाग जाए तब क्या होगा। देखिए, आप जितने भी पैसे किसी भी बैंक में, यहाँ पे आपको 200 से ज़्यादा अगर आप देखोगे तो 200 से ज़्यादा Banks की इंटरेस्ट रेट आपको देखने को मिलेगी और सबसे ज़्यादा जो Banks आपको इंटरेस्ट रेट वहाँ पे दे रहे हैं उसमें आप डायरेक्टली इन्वेस्ट कर सकते हो। घर बैठे बैठे तीन से लेकर पाँच मिनट के अंदर आपके पैसे इन्वेस्ट हो जाएंगे। अगर बात करें हम सिक्योरिटी की, आपको लग रहा होगा कि कहीं ये ऐप बाद में बंद हो जाए, ऐप बहुत सारी बंद हो जाती हैं, तो ऐसा नहीं है। आप जो भी FD में पैसे इन्वेस्ट करोगे इस ऐप के थ्रू, आपका सारा पैसा ऐप के पास नहीं रहेगा, आपका पैसा सीधा डायरेक्ट बैंक के पास जाएगा। आप चाहे तो उसको कंफर्म कर सकते हैं बैंक में जाके। तो ये ऐप सिर्फ आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवा रही है, आपको किसी भी बैंक में फिजिकली जाना ना पड़े, घर बैठे बैठे आप बहुत सारे बैंक की FD कंपेयर करके उसमें इन्वेस्ट कर सको। तो ये ऐप सिर्फ आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवा रही है जिसके थ्रू आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपका पैसा आपके बैंक के पास रहेगा और जब भी आपकी FD मैच्योर होगी, कि जब भी आपकी FD कंप्लीट होगी तो आपका पैसा बैंक की तरफ से आपको दे दिया जाएगा। आइए अब देखते हैं कैसे हम इस स्टेबल मनी ऐप के थ्रू FD में पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं।
जैसे ही आप स्टेबल मनी ऐप डाउनलोड कर लोगे, आपके सामने ऐसा इंटरफेस खुलेगा। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से क्लिक करके आप ये ऐप डाउनलोड कर सकते हो। तो जैसे ही आप डाउनलोड कर लोगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखाएगा कि आपने जितने रुपए इसमें FD करवा रखी है और जितना आपका ब्याज बन चुका है, यहाँ पे टोटल प्रॉफिट आपको दिखाता रहेगा, डेली का ये बढ़ता रहता है। इसके अलावा आप जैसे ही नीचे आओगे, यहाँ पे आपको जो भी नए फीचर लेके आएंगे वो आपको दिखाई देंगे। जैसे यहाँ पे अब इन्होंने टैक्स सेवर FD का यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है, यानी पाँच साल की जो FD जिस पे आप डेढ़ लाख रुपए तक की टैक्स की रिबेट मिलती है, वो यहाँ पे आया है। इनका एक एक्सक्लूसिव बेनिफिट है कि अगर आप तीन लाख की FD करवा देते हो तो कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट ये देते हैं, वो यहाँ पे है।
क्रेडिट यहाँ पे आप क्रेडिट स्कोर भी चेक कर सकते हो। अब सुकन्या समृद्धि योजना की इनकी कुछ प्लानिंग चल रही है, तो जो भी नई फीचर इनकी आती है यहाँ पे आपको दिखाई देती है। आप थोड़ा सा नीचे चलोगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देंगे जो भी बैंक सबसे ज्यादा आपको FD पे इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। और जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे क्लियर इन्होंने लिखा है इस बैंक के ऊपर कि ये पांच लाख तक इंश्योर्ड है आरबीआई के द्वारा। तो यहाँ पे आपको 9.1% की इंटरेस्ट रेट इसमें मिल रही है सबसे ज्यादा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी आपके बैंक में आप इन्वेस्ट करना चाहते हो। तो मान लीजिए हम इस उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। जैसे इस पे हम क्लिक करेंगे आपके सामने इस उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक की सारी इंटरेस्ट रेट सामने आ जाएंगी कि अगर आप एक साल की FD करवाना चाहते हो तो आपकी इंटरेस्ट रेट क्या है, तीन साल की क्या है, दो साल छह महीने की क्या है। और जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो कि दो साल की FD पर आपको हाईएस्ट यहाँ पे इंटरेस्ट रेट मिल रही है, जनरल पीपल को 8.5 और सीनियर सिटीजन को 9.1% मिल रही है। वहीं यहाँ बात करें जो उनकी टैक्स सेवर FD है यानी पांच साल की FD यहाँ पे 8.1 की यहाँ पे दे रखी है। अगर आप यहाँ पे बुक करना चाहते हो बुक कर सकते हो। आप थोड़ा सा नीचे चलोगे तो आपको यहाँ पे कंपेयर करके भी दिखा रखा है कि अगर आप उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक में दो लाख रुपए की FD करवाते हो दो साल की, तो और state bank of India SBI में आप वही FD करवाते हो तो आपको कितना फर्क पड़ेगा। देखिए यहाँ पे आपको दो साल में छत्तीस हजार छह सौ चालीस रुपए ब्याज के मिलेंगे, वहीं आपको एसबीआई में उनतीस हजार सात सौ सतहत्तर रुपए मिल रहे हैं। यानी यहाँ पे क्लियर लिख रखा है कि तेईस परसेंट ज्यादा आपको रिटर्न मिलता है अगर आप इस उत्कर्ष स्मॉल फाइनेंस बैंक में यहाँ पे डिपॉजिट करते हो। और जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे रिस्क की ज्यादा वो दिक्कत नहीं होती क्योंकि ये बिल्कुल सिक्योर है। आरबीआई के द्वारा पांच लाख रुपए तक यहाँ पे हमें कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे भी लिख रखा है कि उन्नीस हजार करोड़ रुपए से ज्यादा तक इनमें इन्वेस्ट हो चुके हैं। और बात करें हम इसमें मिनिमम डिपॉजिट की, तो मिनिमम डिपॉजिट पांच हजार रुपए की आपको FD करनी पड़ेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो यहाँ पे FD करवाने का है वो है लॉक इन पीरियड। देखिए यहाँ पे आपको क्लियर दिख रहा होगा कि सात दिनों का यहाँ पे लॉक इन पीरियड है। बहुत सारी FD में आपने देखा होगा कि आपने एक साल की FD करवा ली तो उसके बाद अगर आप उसको बीच में तुड़वाते हो तो आपको बहुत सारी पेनल्टी लगती है। यहाँ पे सिर्फ आपको सात दिन पैसे रखने हैं, उसके बाद आपके जो भी विड्रॉल करोगे उस पर कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। यहाँ पे लिख रखा है नो विड्रॉल पेनल्टी, अगर आप विड्रॉल करते हैं तो कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। और यहाँ पे सर्टिफिकेट भी आप देख सकते हो कि पांच लाख रुपए तक का आरबीआई की तरफ से इस पे सर्टिफिकेट है कि यहाँ पे आपके जो भी पैसे आप इन्वेस्ट करोगे सारे के सारे आपके बिल्कुल सिक्योर है। तो अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो ये सब कुछ देखने के बाद हम कैलकुलेट बाय रिटर्न पे हम क्लिक करेंगे। तो इसके अलावा और फीचर अगर मैं इसके बारे में बताऊं, ऐसे FD बुक हो जाएगी। अगर आप दो सौ से ज्यादा जितनी भी इंटरेस्ट रेट है उनको देखना चाहते हैं और FD को कंपेयर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे डिस्कवर पे क्लिक करना पड़ेगा, जो यहाँ पे आपको मिलेगा।
यहाँ डिस्कवर पे क्लिक करके आपके सामने ये ऐसा इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि व्यू FD रेट 200 बैंक, तो 200 बैंक की आप यहाँ पे FD की इंटरेस्ट रेट देख सकते हैं। और आप किसी पर्टिकुलर बैंक की देखना चाहते हैं तो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आपको मिलेगा, आप सर्च के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करके वो देख सकते हैं। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखो यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आ गया, तो यहाँ पे जो भी डालेंगे वो आ जाएगा। जैसे एस बी आई की 7.1 है, जो आप देखना चाहते हैं वो आ जाएगा। इसके अलावा अगर आप कंपेयर करना चाहते हैं कि दो Banks की या तीन Banks की FD कौन सी बढ़िया रहेगी, तो यहाँ पे कंपेयर FD एंड चूज भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो अगर आप FD करवाना चाहते हैं और घर बैठे बैठे करवाना चाहते हैं तो बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि बहुत ही शानदार आपको इंटरेस्ट रेट मिल रही है और उस बैंक में आपके सेविंग अकाउंट की भी जरूरत नहीं है। लिंक का मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, अगर आप करवाना चाहते हैं तो वहां से करवा सकते हैं। जैसे ही आप साइन अप करोगे नीचे दिए गए लिंक से, तो वहां पे आपको दो सौ रुपये रिवार्ड मनी भी मिलेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।